जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी को Ideal Study Point में स्वागत करता हूं। मैं आप सभी के बीच लेकर आ गया हूं bpsc tre 3.0 एवं 4.0 एग्जाम के लिए मैं Test Series अभी करा रहा हूं। ये आपका General Studies का ये पार्ट नंबर 10 है, यानी कि ये 10वां वीडियो है, ठीक है, और ये 10वां सेट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसको आज अच्छी तरह से देखते हैं। इसमें 40 क्वेश्चन का हम लोग सोल्यूशन अच्छी तरह से देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन बोला गया है कि छः बटा तेरह को माइनस तेरह बटा सोलह के व्युत्क्रम से गुना करने पर प्राप्त होगा। तो ये सीधे, ये देखिए, ये छः बटा तेरह ऐसे लिख दीजिए, ठीक है, और इसका व्युत्क्रम करिएगा तो उलट जाएगा, सोलह ऊपर और माइनस तीन नीचे आ जाएगा। अब काट कूट कर लीजिए, तो देखिए इसको काटिएगा दो बार में कट जाएगा। तो यहाँ पे सोलह दूना अब ऊपर कितना हो जाएगा बत्तीस, और नीचे कितना हो जाएगा तेरह, अब माइनस बचल था तो माइनस, यानी कि बत्तीस बटा तेरह माइनस में ऑप्शन नंबर आपका सी आंसर हो गया, ठीक है। अगला सवाल देखिए, ये वाला देखिए, कह रहा है कि एक दुकानदार ने 200 बल्ब 10 रुपये प्रति बल्ब के दर से खरीदा, ठीक है, 200 बल्ब खरीदा है 10 रुपये के हिसाब से, तो उसका कितना हो जाएगा 2000 रुपये हो जाएगा उसका। और उनमें से 5 बल्ब खराब थे, 5 वो खराबे थे, उन्हें फेंकना पड़ गया, ठीक है, उन्हें फेंकना पड़ गया। तो 5 बल्ब खराब थे तो उसे क्या करना पड़ा, फेंकना पड़ा, और शेष बल्बों को बारह प्रति बारह रुपये प्रति के हिसाब से लाभ या माने बेच दिया, तो लाभ या हानि परसेंट निकालना है आपको। तो सिंपल कैसे निकालेंगे, तो दो, दो सौ के हिसाब से 10 गो बल्ब के कितना हो जाएगा भाई, 2000 रुपया हो जाएगा टोटल, 2000 रुपया उसका क्रय मूल्य हो गया, ठीक है, सीपी निकल गया। अब इसको बोल रहा है कि 5 बल्ब में खराब था, तो 15 को, ठीक, कितना, कितना बल्ब खरीदा था, 200 बल्ब खरीदा था, तो 5 गो बल्ब में खराबे हो गया, तो कितना हो गया 195 बल्ब हो गया। 195 को जो बल्ब है वो क्या कर रहा है, उन्हें उनमें से 5 को फेंकने पर कितना शेष बल्ब, शेष कितना बल्ब बच रहा है 195, वो 12 रुपये प्रति के हिसाब से क्या कर रहा है, बेचना पड़ रहा है, बेच रहा है उसको 12 रुपये के हिसाब से इसको बेच रहा है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, आ, उसे लाभ होगा या हानि, तो इस दोनों को पहले मल्टीप्लाई करके देख लीजिए कितना आ रहा है, ठीक है। तो देखिए हमने क्या किया, सीपी दस दो सौ बॉल था 10 रुपये के हिसाब से, तो कितना हो गया 2000, और एसपी क्या, तो उसमें से 5 गो बॉल खराब था, तो 200 में से 5 गो खराब थे, यानी 195 गो बॉल जिसे 12 रुपये के हिसाब से बेचा गया, तो 2340 रुपया हो गया। दोनों में डिफरेंस कितना का है, 340 रुपये का अंतर है। और यही जो है आपका जो क्या है, यानी 2000 का खरीदारी हुआ, 2340 रुपये में बेच रहा है, तो यानी 340 रुपये उसको लाभ हुआ। तो लाभ परसेंट निकालेंगे तो लाभ गुने 100 बटा क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना था 2000। अब इसी को सॉल्व कर देंगे हम, तो देखिए दो शून्य से दो शून्य कट गया, एक शून्य से ये एक शून्य कट गया, फिर दो से काट दिया इस 34 को तो 17 आ गया, यानी 17% इसका आंसर होगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया 17%। अगला सवाल देखिए, ये वाला देखिए, कह रहा है कि उस संस्था का चयन कीजिए जिन्होंने निम्नलिखित समीकरण में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। चलिए देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे प्रश्न चिन्ह के स्थान पे क्या संख्या होगा जब इसको सॉल्व करेंगे, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं।
तो देखिए ये हमने सवाल को जैसे दिया था वैसे लिख दिया। अब इसको सॉल्व करना है, देखिए कैसे सॉल्व करेंगे हम। तो इसको हम क्या करेंगे कि ये तीन बटा दो है, इसका मतलब पावर कितना हो जाएगा, तीन बटा दो का मतलब डेढ़ हो जाएगा, यानी एक दशमलव पाँच। और ये भी सैंतालीस है, ये भी सैंतालीस है, दोनों भाग में है, तो भाग में रहता है तो इसका पावर क्या हो जाता है, घट जाता है। तो यानी कितना हो जाएगा, साढ़े सात में से ये साढ़े एक डेढ़ घट जाएगा, ठीक है। और ये गुना में जैसे है उसे छोड़ दीजिए, और बराबर जैसे है इसको हम इसको देखिए ये ये रूट का मतलब एक बटा दो होता है, एक बटा दो का मतलब कितना होता है जीरो दशमलव पाँच। यहाँ पे इसको हम एक्स मान के चलते हैं तो एक्स लग गया, ठीक है। फिर इसका कितना हो जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे घट के आ जाएगा छः, और छः आई माइनस देखिए, फिर ये गुना में रहता है तो इसका ही पावर क्या हो जाता है, जुड़ जाता है। तो छः में से ही माइनस तीन जुड़ेगा तो छः माइनस तीन हो जाएगा, तो ये छः माइनस तीन घट के आ जाएगा तीन, ठीक है, तो तीन आ जाएगा इसका पावर। और उसके बाद में इधर जो है वैसे ही रहने दिए। उसके बाद हमने क्या किया, ये देखिए, उसके बाद हमने क्या किया है कि ये x का मान निकालना है, तो दोनों आधार आधार सेम है, तो ये तीन बराबर कितना हो जाएगा जीरो दशमलव पाँच एक्स। तो x का मान निकालेंगे तो जीरो दशमलव तीन ऊपर चल जाएगा, जीरो दशमलव पाँच नीचे चल जाएगा। तो समनो हटाने के लिए एक सोना ऊपर लगा दिए, पाँच छः बार में काट दिए, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, ठीक है। यही इसका वाट के मान जो पूछ रहा था उसका मान हो जाएगा छः, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इसमें से कोई नहीं, क्योंकि छः तो ऑप्शन में है ही नहीं, ठीक है, इसलिए। अगला सवाल देखिए, ये वाला देखिए, कह रहा है कि सावित्री ने सावित्री को अपने विद्यालय के प्रोजेक्ट के लिए एक बेलनाकार कैलिडोस्कोप का मॉडल बनाना था। वह इस कैलिडोस्कोप की वक्र पृष्ठ बनाने के लिए चार्ट कागज का प्रयोग करना चाहती थी। यदि वह 25 सेंटीमीटर लंबाई, लंबा मतलब और साढ़े तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले कैलिडोस्कोप बनाना चाहती है तो उसे चार्ट का कागज कितने क्षेत्रफल की आवश्यकता होगी। तो चलिए निकालते हैं इसको। तो देखिए इसके आवश्यक कागज का क्षेत्रफल यानी बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल टू पाई आर एच लगा देंगे सूत्र, और टू और पाई के मान बाईस बटा सात भर दिए और आर के मान साढ़े तीन और एच का मान दिया था पच्चीस। अब इसको काटेंगे तो जीरो दशमलव पाँच हो गया, तो दो गुने बाईस गुने जीरो दशमलव पाँच गुने पच्चीस सबको गुना करिए तो पाँच सौ पचास इसका सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर होगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच सौ पचास, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो गया। आगे बात करते हैं ये वाला देखिए, कह रहा है कि निम्नलिखित बंडल से बहुलक निकालना है, तो चलिए इसका बहुलक निकालते हैं। तो देखिए बहुलक के लिए है, देखिए वर्ग अंतराल लिख दिए है, बारंबारता लिख दिए, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि सबसे ज्यादा अंक बारंबारता में कितना है, पचास है, तो ये एफ वन हो जाएगा, ठीक इसके पहले वाला एफ जीरो, ठीक इसके बाद वाला एफ टू हो जाएगा, और इसके सामने जो होगा वो बहुलक वर्ग होगा, और इसमें जो एल होगा निम्न सीमा हो जाएगा एल, तो एल का मान पैंतीस हो गया, एफ वन के मान आप देखिए लिए पचास हो गया, एफ जीरो का मान चौंतीस हो गया, और एफ टू के मान बयालीस हो गया, और एच का मान दस दस का पाँच पाँच का अंतर है तो पाँच हो जाएगा एच का मान।
ठीक है। अब यहाँ पे बहुलक निकालने का सूत्र लगा दिए हम। अब इसमें मान भर देंगे, एल का मान पैंतीस था, एफ वन के पचास था, एफ जीरो के चौंतीस था, टू गुने एफ वन पचास, एफ जीरो चौंतीस और एफ टू कितना था बयालीस गुने पाँच, ठीक है। तो सब हमने यहाँ पे देख के भर दिया। अब भरने के बाद कैलकुलेशन करेंगे, ये पैंतीस यहीं छोड़ दिया, इसमें से घटाएंगे तो सोलह आ गया, ये पचास दूना सौ हो गया, ये दोनों को जोड़ेंगे तो छिहत्तर आ गया, गुने पाँच है तो गुने पाँच। आगे बढ़ेंगे हम तो देखिए हम नीचे घट के आ गया चौबीस, ये पाँच है, सोलह पच्चीस सोलह। अब इसको हम काटेंगे तो कितना आ जाएगा, तो इसका आठ तिरी चौबीस, आठ दूना सोलह, दो बटा तीन आ गया, गुने पाँच है, ठीक है। अब इसको आगे बढ़ाएं तो पाँच दूना दस बटा तीन, अब इसको पूर्णांक में तोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन पूर्णांक तीन बटा एक बटा तीन, इसको हम जोड़ देंगे तो अड़तीस पूर्णांक एक बटा तीन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो लीजिए इसका आंसर कौन सा दिख रहा है, ऑप्शन नंबर आपका बी आंसर दिख रहा है। आगे बात करते हैं ये वाला देखिए, कह रहा है कि दो रेलगाड़ियाँ जो है जिनमें से एक की लंबाई 210 मीटर है और दूसरी की लंबाई 250 मीटर है, और पहले क्रम से चाल जो दिया है एक एक का कितना दिया है 130 किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरे का 110 किलोमीटर प्रति घंटा। ये चाल चाल से वो क्या करती है, समानांतर पटरियों पर चल रही है, तो वे विपरीत दिशाओं में चल रही है, तो उनके द्वारा एक दूसरे को पूरी तरह से पार करने में कितना समय लगेगा। तो चलिए निकालते हैं इसको। तो समय बराबर होता है, क्या होता है, दूरी बटा चाल, तो लिख दिया दूरी एगो का 210 था, एगो का 250 था, जोड़ दिए तो 460 हो गया। एगो का चाल था 130 था, दूसरा का था चाल था 110, जोड़े तो 240 किलोमीटर प्रति घंटा। और ये प्रति घंटा को हम मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए पाँच बटा अठारह से कर दिया गुना। अब इसको अठारह से काटेंगे, इसको काटेंगे छः से छतरी अठारह, फिर छः से काटे चालीस और तीन ऊपर चल जाएगा, ठीक है। तीन ऊपर चला गया तो नीचे चालीस गुने पाँच, अब इस फिर इसको सोना से सोना काट दिया, फिर चार पच्चीस नीचे बीस हो गया, आ ऊपर चालीस थे एक सौ छियालीस थे एक सौ अड़तीस हो गया। और जैसे ही इसको भाग देंगे तो छः दशमलव नौ सेकेंड इसका आंसर होगा, ठीक है। तो देखिए छः दशमलव नौ second option number C answer हो गया। आगे बात करते हैं ये वाला देखिए, कह रहा है कि एक यदि बिंदु जो है एक्स वाई जो है बिंदु इतना और इतना से समदूरस्थ है तो एक्स माइनस वाई का मान क्या होगा। चलिए देखते हैं इसको। तो देखिए यहाँ पे ये ये जो बिंदु हमने पी लिया है ये दोनों इतना से इतना इसे और इसे दोनों से समदूरस्थ है, ठीक है। तो समदूरस्थ होता है तो यानी ए पी बराबर क्या हो जाएगा, बी पी, दोनों दूरी हो जाएगा। दोनों को स्क्वायर करके एक बार लिख देंगे ताकि दोनों का स्क्वायर करने से रूट खत्म हो जाएगा ना, इसलिए। अब हम इसको यहाँ से ए पी का दूरी कितना हो जाएगा, एक्स माइनस छः का स्क्वायर और y minus minus plus y plus one का होल स्क्वायर, ये आपका ए पी के जगह पे हम रख देंगे। देखिए हमने यही लिख दिया। अब इसी तरह से इधर वाला बी पी की दूरी निकालेंगे तो एक्स माइनस टू का स्क्वायर और वाई माइनस थ्री का स्क्वायर लिख देंगे। तो देखिए वही हमने लिख दिया है। अब इसको कैलकुलेशन करना है तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर पर तोड़ेंगे तो इतना आ जाएगा, इसको ए प्लस बी का होल स्क्वायर पर तोड़ेंगे तो इतना आएगा, इसको ए माइनस बी के होल स्क्वायर पर सजा लीजिए इतना आएगा, इसको ए माइनस बी के होल स्क्वायर पर सजा लीजिएगा इतना आ जाएगा। ये तो आपको आता होगा सजाने। चलिए आगे बढ़ते हैं। वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर प्लस प्लस कट गया, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, माइनस बारह एक्स है छत्तीस गो एगो सैंतीस गो आई टू वाई है तो टू वाई। उसके बाद में है देखिए माइनस चार एक्स हो गया, इधर छः वाई है माइनस में, और उसके बाद में है क्या चार गो और नौ गो तेरह गो। आगे बढ़िए, आगे बढ़िएगा तो देखिए माइनस बारह एक्स आई वो हार से हार आ गया, प्लस हो गया, टू वाई था और उधर से छः वाई माइनस था तो प्लस आ गया, इधर है तेरह था आई आई प्लस में था तो इधर आके माइनस में आ गया सैंतीस। अब इसको आगे बढ़ाइएगा तो देखिए ये दोनों प्लस माइनस घट के माइनस आठ एक्स, ये दोनों जुड़ के आठ वाई, आई दोनों घट के कितना आ गया तो सैंतीस में से तेरह घटा उल्टा घटा माइनस चौबीस आ गया। अब उसके बाद में माइनस आठ से भाग दे देंगे तो माइनस आठ से तो एक बार में कट जाएगा, माइनस आठ से करेंगे तो माइनस वाई हो जाएगा, ये माइनस आठ से तो तीन हो गया, यानी एक्स माइनस वाई का मान आ जाएगा तीन, ठीक है। तो लीजिए इसका आंसर हो गया तीन, ऑप्शन नंबर ए। आगे देखते हैं, ये देखिए कह रहा है कि दो चर में दो रैखिक समीकरणों के हल अनंत हो तो उनके आलेख कैसा होगा। तो जब अनंत हल होने की बात बोलता है तो उसकी हम संपाती रेखा बोलते हैं, सब बराबर होता है, ए वन बटा ए टू, बी वन बटा बी टू और सी वन बटा सी टू, सब के सब क्या होता है बराबर होता है, तभी उसको इसको संपाती बोलते हैं और इसका अपरिमित रूप से अनेक हल होता है, तो इसलिए इसका आंसर सी होगा। आगे देखते हैं, अब यहाँ से हम अब अब आपका यहाँ से जीके जीएस चालू होता है, चलिए देखते हैं इसको। तो देखिए ये जो क्वेश्चन बोला है कि फरवरी 2024 में पर्पल फेस्ट का उद्घाटन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा कहाँ किया गया था? तो कहाँ किया गया है? तो इसका आंसर होगा नई दिल्ली। अगला सवाल है कि दुबई में आयोजित विश्व सर, विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 में किस देश को सम्मानित अतिथि के रूप में घोषित किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा, इसमें एक से ज़्यादा आंसर होगा, कौन कौन हो जाएगा भाई? तो आपका हो जाएगा भारत भी हो जाएगा, तुर्की भी हो जाएगा, ठीक है, और कतर भी हो जाएगा, यानी कि ए बी सी ये तीनों के तीनों उत्तर हो जाएगा, तो इसलिए इसका आंसर एक से ज़्यादा यानी डी होगा। अगला सवाल देखिए, हाल ही में जारी स्विस संगठन आईक्यू एयर द्वारा जारी विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो चलिए देखते हैं। तो इसको तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है भारत को, कौन सा स्थान? तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, ये देखिए कह बाल विवाह मुक्त भारत अभियान के तहत जारी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 से 23 में सबसे ज्यादा बाल विवाह कहाँ रोके गए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों इनमें से कोई नहीं होगा। तो होगा क्या आंसर भाई, ये भी तो जानना जरूरी है। तो होगा आपका सबसे ज्यादा आपका बिहार में रोके गए हैं। कहाँ पे? बिहार में, जो कि बिहार ऑप्शन में कहीं नहीं दिया है, इसलिए इसका उत्तर बिहार होगा, इसलिए इनमें से कोई नहीं उत्तर दिया है, ठीक है, तो बिहार इसका आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि 31 अगस्त 2024 तक के कार्यकाल के लिए बाईसवां विधि आयोग के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऋतुराज अवस्थी को रोका गया है, नियुक्त किया गया है भले, ठीक है। 21 अगस्त 2024 तक के कार्यकाल के लिए बाईसवां विधि आयोग के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आप याद कर लेंगे, ऋतुराज अस्थाई को नियुक्त किया गया है। अगला सवाल है 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बंगाल बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना के द्वारा भारत बांग्लादेश के बीच में किस पाइपलाइन द्वारा पाइपलाइन का उद्घाटन किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी मैत्री। अगला सवाल है, देश की पहली अंडर वाटर मेट्रो की मेट्रो की शुरुआत किस नदी के नीचे की गई है? तो किस नदी के नीचे की गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर, इसमें तो कोई नहीं उत्तर दिया है, इनमें से तो कोई नहीं दे रहा है, तो होगा क्या इसका आंसर? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका हुगली नदी के नीचे। तो हुगली नदी नदी तो है ही नहीं, हुगली नदी नदी के नीचे या कोलकाता शहर में, तो हुगली नदी कहीं नहीं दिया है, तो इसको याद कर लीजिएगा, हुगली नदी आप लिख लीजिएगा, इसका उत्तर हुगली नदी, ठीक है। कौन सा नदी? हुगली, हुगली नदी याद रखिएगा, हुगली नदी और कलकत्ता शहर में, ठीक है, हुगली नदी के नीचे कलकत्ता शहर में। अगला सवाल है कि किस राज्य में पेंच टाइगर रिजर्व में भारत का पहला डाक स्काई पार्क बनाया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, आपका महाराष्ट्र में बनाया गया है। कहाँ पे? महाराष्ट्र में बनाया गया है, याद रखिएगा। डॉडट के अनुसार ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारतीय शासकों को अपनी स्वतंत्रता सशस्त्र सेनाएं रखने के अनुमति नहीं दी गई थी, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सहायक संधि प्रणाली। अगला सवाल है, गांधी जी के गिरफ्तार होने के बाद में धारासन साल्ट वर्क्स पर हमला करने हेतु की गई यात्रा का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अबाला अब्बास तैयब जी, अब्बास तैयब जी। अगला सवाल है कि गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी ने किस साम्राज्य को चेरी नाम दिया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आपका अवध साम्राज्य का। अगला सवाल है कि इनमें से किसने गांधी जी को ब्रिटिश भारत की यात्रा करने और वहां की भूमि और लोगों के बारे में जानने की सलाह दी थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, आपका गोपाल कृष्ण गोखले। अगला सवाल है, सुभाष चंद्र बोस उन्नीस सौ उनचालीस में त्रिपुरी अधिवेशन में गांधी जी के किस उम्मीदवार हो को हो उम्मीदवार को हराकर पुनः भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, आपका पट्टाभी सीतारमैया।
अगला सवाल है कि कालानुक्रमिक ढंग से भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान हुई इनमें से कौन सी घटना सबसे पहले घटित हुई थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जालियांवाला बाग हत्याकांड, जो कि 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। अगला सवाल है कि इनमें से कौन ब्रिटिश पार्लियामेंट का प्रथम भारतीय सदस्य था? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी आपका दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी। अगला है कि अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में राज द्वारा निम्नलिखित में से किस प्रकार का कर नहीं लगाया गया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए आपका लघु उद्योग पर। अगला सवाल है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का तीसरा सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी बिहार है। अगला सवाल है कि हिम-, हिमालयन यू किस राज्य में पाया जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आपका अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है। अगला सवाल है कि विश्व मरुस्थलीय एवं सूखा रोकथाम दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 17 जून को मनाया जाता है। ठीक है, अब विश्व पर्यावरण दिवस कहेगा तो 5 जून बताएगा। विश्व आदिवासी दिवस 9 अगस्त, राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त, विश्व एड्स दिवस 1 दिसंबर और विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस 26 नवंबर, यही याद रखना है आपको। अगला सवाल है यूराल पर्वतमाला और, और डॉट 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 और डॉट डॉट को अलग करती है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी एशिया और यूरोप को अलग करती है। अगला सवाल है इनमें से कौन सा विकल्प दुर्बल तापमंडल की स्थिति को दर्शाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी आपका स्थल मंडल के नीचे, स्थल मंडल के नीचे। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सी सबसे ऊंची गैर एशियाई पर्वत चोटी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आपका एकांक एकांकागुआ पर्वत, एकांकागुआ पर्वत। अगला सवाल है एम एस स्वामीनाथन का जन्म भारत में हुई, इनमें से किस आर्थिक क्रांति से संबंधित है? तो इसका उत्तर हो जाएगा हरित क्रांति से संबंधित है। अगला सवाल है बांधों और उनकी स्थिति वाले राज्यों को राज्यों का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी शांति सागर केरल, ये गलत दिया है। ठीक है, शांति सागर जो बता रहा है कि केरल से मिलाया गया है, ये सुमेलित नहीं है। शांति सागर एक झील है जो कर्नाटक राज्य में स्थित है। कहाँ? कर्नाटक, जो कि केरल बता रहे हैं कर्नाटक होगा। ठीक है, और स्टेनली जलाशय ये तमिलनाडु, ये ठीक है। नागार्जुन सागर ये आंध्र प्रदेश ठीक है।
अगला सवाल है कि दो सेकेंड तक त्वरणशील एक कार एक सेकेंड तक त्वरणशील उसी कार से डॉट गुना अधिक दूरी तय करेगी, तो दोनों ही मामलों में कार का विराम अवस्था से समान त्वरण पर चलती है, तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी चार। अगला सवाल है कि दो परमाणुओं को समस्थानिक कहा जाता है यदि, यदि क्या होगा, इसका उत्तर ऑप्शन नंबर ए उनका परिणाम कर, कर, परमाणु क्रमांक समान हो परंतु उनकी द्रव्यमान संख्या भिन्न हो, मतलब अलग हो। हाथी पांव नामक रोग का वाहक है, तो हाथी पांव नामक रोग का वाहक क्या है, तो ये आपका संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर के काटने से होता है। संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर काट लेगा तो आपको फाइलेरिया होगा, एनोफिलीज काटेगा तो आपको मलेरिया होगा, याद रखिएगा। पौधे में भोजन का परिवहन किस रूप में होता है, तो पौधे में भोजन के परिवहन के रूप में किस रूप में होता है, तो ये देखना है, तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए आपका सुक्रोज के रूप में। अगला सवाल है कि जब चुंबकीय क्षेत्र के भाग में चुंबकीय बल रेखाएं अधिक सघन, सघन होती है तो निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति इंगित होती है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आपका प्रबल चुंबकीय क्षेत्र हो जाएगा। अगला सवाल है कि सही विकल्प का चयन करके एल्कोहलों की दी गई समजातीय श्रेणी को पूरा पूर्ण कीजिए, तो इसका उत्तर हो जाएगा देखिए ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, C three H seven O H इसमें रख दिया जाएगा तो हो जाएगा पूरा, ठीक है। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा रक्त प्लाज्मा के समान समरूप होता है लेकिन यह रंगहीन होता है और इसमें कम प्रोटीन होता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी आपका लसिका। अगला सवाल है कि डॉट उपयोग वर्मी कंपोस्टिंग में किया जाता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी आपका केंचुआ में किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे टोटल कंप्लीट हुआ। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप जाके कमेंट में कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।